हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? आप देख रहे हैं Technical Computer Classes. अभी तक क्या आपने हमारी टैली की प्रीवियस क्लास में सीखा किसी भी कंप्यूटर या फिर लैपटॉप में टैली कितने तरीके से ओपन करते हैं और टैली ओपन करने के बाद टैली में कंपनी कैसे बनाते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूं। जब मैं आपके लिए किसी भी कंप्यूटर कोर्स का प्रैक्टिकल वीडियो बनाता हूं तो वीडियो देखने के बाद अगर आप अपने कंप्यूटर या फिर लैपटॉप पे तुरंत प्रैक्टिस करते हैं तो आपको सभी चीज़ें याद रहती है। लेकिन फ्रेंड्स, जो भी आपने प्रैक्टिकल वीडियो देखा है उसे देखने के बाद अगर आप 12 घंटे या 24 घंटे तक प्रैक्टिस नहीं करते हैं तो जब आप अपने कंप्यूटर या लैपटॉप पे प्रैक्टिस करते हैं तो बहुत सारी चीज़ें भूल जाते हैं, तो आपको दोबारा से प्रैक्टिकल वीडियो देखने की ज़रूरत पड़ जाती है। लेकिन फ्रेंड्स, जो भी आपने प्रैक्टिकल वीडियो देखा है तो वीडियो के अंदर जो भी आपको स्टेप बताया हुआ है कि किस तरीके से कंप्यूटर पे काम किया जाता है, वो स्टेप अपने कॉपी में नोट करने के बाद कभी भी आपको प्रैक्टिस करना हो, एक दिन के बाद, दो दिन के बाद या एक हफ्ते के बाद, तो आसानी से आप अपने कंप्यूटर या फिर लैपटॉप पर प्रैक्टिस कर सकते हैं। इसलिए फ्रेंड्स, कंप्यूटर के किसी भी कोर्स में प्रैक्टिकल के साथ साथ मैं आपको थ्योरी की भी वीडियो बनाकर देता हूं, ताकि मेरे चैनल से जो भी आप कंप्यूटर कोर्स करते हैं तो कंप्यूटर में काम करने में आपको फ्यूचर में कोई भी दिक्कत ना हो। तो मुझे आप इस वीडियो के कमेंट में बताइए फ्रेंड्स, क्या आप लोग के साथ भी ऐसा होता है कि प्रैक्टिकल वीडियो देखने के बाद आप बहुत सारी चीज़ें भूल जाते हैं? तो उसका सिर्फ एक ही सोल्यूशन है, जो भी आपने प्रैक्टिकल वीडियो में देखा है उसके सभी स्टेप अपने कॉपी में नोट करें। तो आज इस वीडियो में आपको मैं थ्योरी में बताऊंगा किसी भी कंप्यूटर या लैपटॉप में टैली कितने तरीके से ओपन करते हैं और टैली ओपन करने के बाद कंपनी कैसे बनाते हैं। और एक इम्पोर्टेंट बात बता दूं फ्रेंड्स, अगर आप प्रैक्टिकल वीडियो के साथ साथ थ्योरी क्लास की भी वीडियो देख लेते हैं तो जो भी आप मेरे चैनल से कंप्यूटर कोर्स कर रहे हैं फ्रेंड्स, तो आपको अच्छे से और आसानी से समझ में आ जाता है। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ साथ बेल आइकन बटन पर क्लिक कर दें, ताकि हमारी और भी नई वीडियो आते ही आपको उसकी जानकारी सबसे पहले मिल सके। तो चलिए फ्रेंड्स, शुरू करते हैं आज का टॉपिक है।
आज टैली की सातवीं क्लास है। आज की इस वीडियो में सबसे पहले सीखेंगे how to open Tally. Tally कैसे ओपन करते हैं। यहाँ पे दिया हुआ है there are two ways to open the Tally. Tally को दो तरीके से ओपन कर सकते हैं। पहला तरीका है, सबसे पहले स्टार्ट बटन पे क्लिक करना है, उसके बाद ऑल प्रोग्राम पे क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे, click Tally dot E R P nine folder इस नाम से फोल्डर बना होगा, उस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद Click on the icon Tally dot E R P nine. आपको एक आइकन दिखाई देगा। आइकन मतलब एक छोटी सी फोटो होगी जिस पे लिखा होगा Tally dot E R P nine. आपको उस पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे टैली आपका ओपन हो जाएगा। इसके बाद दूसरा तरीका दिया है गो टू डेस्कटॉप। आपको डेस्कटॉप पे जाना है। उसके बाद double click Tally dot E R P nine icon. जब आप अपने कंप्यूटर के अंदर टैली इंस्टॉल करते हैं तो डेस्कटॉप पे एक आइकन बन के आता है Tally dot E R P nine. आपको उस पर डबल क्लिक करना है टैली ओपन करने के लिए। तो इस तरीके से हम टैली ओपन कर सकते हैं। इसके बाद दिया हुआ है how to create company in Tally dot E R P nine. Tally में कंपनी कैसे बनाते हैं, तो देखिए friends, go to gateway of Tally. जब आप टैली ओपन करेंगे तो आपको जाना है गेटवे ऑफ टैली वाले पेज पर। वहाँ पर जाने के बाद फिर आपको जाना है कंपनी इन्फो वाले पेज पर, जिसकी शॉर्टकट की है अल्ट प्लस एफ थ्री। जब आप कंपनी इन्फो वाले पेज पर जाएंगे तो वहाँ पे एक ऑप्शन होगा क्रिएट कंपनी। आपको क्रिएट कंपनी को सिलेक्ट करके ओपन करने के लिए इंटर करना होता है। जब आप क्रिएट कंपनी पर इंटर करेंगे तो कुछ इस टाइप से पेज ओपन होगा फ्रेंड्स। तो यहाँ पर ये जो पेज है इसके अंदर जितने भी डिटेल दिए हुए हैं ये कंपनी क्रिएट करने के लिए दिया हुआ है। तो अब मैं आपको स्टेप बाय स्टेप इन सभी हेडिंग के बारे में बताता हूँ कि ये कंपनी बनाने के लिए इन सभी ऑप्शन का यूज क्या होता है। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे दिया हुआ है all information about creating a company in Tally. Tally में कंपनी क्रिएट करते समय जितनी भी इंफॉर्मेशन होती है उन सभी में हमें क्या क्या फिल करना पड़ता है। तो सबसे पहला ऑप्शन है यहाँ पर डायरेक्टरी। डायरेक्टरी क्या होता है? It is a path है। पाथ मतलब लोकेशन है। It is a path where the company data will be store on the system. एक कंप्यूटर के अंदर टैली ओपन करने के बाद टैली में जिस नाम से हम कंपनी बनाते हैं और कंपनी में जो भी काम करते हैं तो कंपनी का सभी डाटा डायरेक्टरी वाले ऑप्शन में दिया होता है लोकेशन कि उस जगह पर आपका कंपनी का डाटा सेव होगा। यहाँ पे देखिए friends, by default the Tally directory will be update as C users public Tally dot E R P nine और डाटा। ये देखिए यहाँ से यहाँ तक ये लोकेशन दिया हुआ है। ये कंप्यूटर के अंदर फोल्डर के सभी नाम दिए हुए हैं। सी ड्राइव में यूजर्स का एक फोल्डर है, उसके अंदर पब्लिक का फोल्डर है। पब्लिक के फोल्डर में एक दिया हुआ है Tally dot E R P nine का फोल्डर, उसके अंदर एक फोल्डर दिया हुआ है डाटा का। तो डाटा वाले फोल्डर में कंपनी में जो भी हम काम करेंगे वो इस जगह पर सेव होता है। तो जब भी आप टैली में कंपनी क्रिएट करते हैं तो डायरेक्टरी में आपको सी से लेकर के डाटा तक, ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से आपको लोकेशन दिखाई देगा। कंप्यूटर में आपको टैली के अंदर जिस कंपनी में काम करेंगे तो कंपनी का डाटा जहां भी आपको कंप्यूटर में सेव करना है तो आप यहां पर लोकेशन चेंज कर सकते हैं। यहाँ पे लिखा है friends, you can change the path as per your requirements.
इसके बाद अगला ऑप्शन दिया हुआ है नेम। नेम वाले ऑप्शन में enter company name in this field like ABC company, जिस नाम से आपको कंपनी बनाना है तो कंपनी का नाम टाइप करना है। इसके बाद दिया है एड्रेस। एड्रेस में इंटर कंपनी एड्रेस, जो भी कंपनी का एड्रेस होता है आपको एड्रेस वाले ऑप्शन में कंपनी का एड्रेस टाइप करना पड़ता है। इसके बाद यहाँ पर दिया हुआ कंट्री। कंट्री में आपको कंट्री सेलेक्ट करना है जैसे कि इंडिया। इसके बाद यहाँ पे दिया स्टेट। स्टेट में आपको सिलेक्ट स्टेट लाइक दिल्ली और हरियाणा ईटीसी, इसमें आपको स्टेट सेलेक्ट करना है। इसके बाद दिया हुआ है पिन कोड। कंपनी का जो भी एड्रेस है वहाँ का जो भी पिन कोड है आपको यहाँ पर पिन कोड टाइप करना है पिन कोड वाले ऑप्शन में। इसके बाद दिया है टेलीफोन नंबर। यहाँ पर जो भी कंपनी का लोकल नंबर होता है वो आपको यहाँ पर लोकल नंबर टाइप करना है। यहाँ पर लिखा है इंटर टेलीफोन नंबर। इसके बाद अगला ऑप्शन है mobile number, enter mobile number. इसमें आपको कंपनी का मोबाइल नंबर टाइप करना है। इसके बाद फैक्स नंबर, जो भी कंपनी का फैक्स नंबर है वो आपको यहाँ पर फैक्स नंबर टाइप करना है। इसके बाद दिया हुआ है ईमेल। ईमेल वाले ऑप्शन में जो भी कंपनी का ईमेल एड्रेस है यहाँ पे लिखा हुआ है enter your company official communication mail ID. तो जो भी कंपनी की मेल आईडी है तो कंपनी की ईमेल आईडी को ईमेल वाले ऑप्शन में टाइप करना पड़ता है। और यहाँ पे दिया हुआ वेबसाइट है। वेबसाइट में जो भी कंपनी की वेबसाइट है आपको वेबसाइट टाइप करना है। यहाँ पे लिखा हुआ है enter your company website address. इसके बाद दिया है फाइनेंशियल ईयर बिगिन फ्रॉम। इस वाले ऑप्शन में फाइनेंशियल ईयर जिस डेट से स्टार्ट होता है वो डेट यहाँ पे टाइप करना है। यहाँ पे लिखा है friends enter financial year begin from like one four twenty twenty. यहाँ पर एग्जाम्पल में दिया हुआ है एक अप्रैल 2020। जैसे देखिए फ्रेंड्स, फाइनेंशियल ईयर जो होता है हमारा, जिस साल में हम काम करते हैं, मान लीजिए अभी 2020 में ये अक्टूबर चल रहा है, तो इस साल का जो फाइनेंशियल ईयर है वन अप्रैल 2020 से लेकर के थर्टी फर्स्ट मार्च 2021। तो फाइनेंशियल ईयर में फाइनेंशियल ईयर का जो स्टार्टिंग डेट होता है वो आपको यहाँ पर टाइप करना पड़ता है, जैसे यहाँ पे मैंने एग्जाम्पल में दिया हुआ है। इसके बाद अगला ऑप्शन दिया हुआ है बुक्स बिगिनिंग फ्रॉम। इस वाले ऑप्शन में भी डेट टाइप करना पड़ता है। जो भी डेट फाइनेंशियल ईयर का होता है वही सेम डेट इस वाले ऑप्शन में देना होता है। लेकिन बुक्स बिगिनिंग फ्रॉम क्या है मैं आपको बता दूं फ्रेंड्स, फाइनेंशियल ईयर का जो डेट है वन अप्रैल 2020, लेकिन टैली में जो हमने कंपनी क्रिएट किया था वो किया था अगस्त से, तो उस कंडीशन में आपको उस मंथ को टाइप करना है जिस मंथ में कंपनी क्रिएट किया गया है। यहाँ पे इसके बारे में दिया है फ्रेंड्स, Most of the cases financial year beginning date from and books beginning date from are same. ज़्यादातर फाइनेंशियल ईयर का डेट और बुक्स बिगिनिंग का डेट दोनों सेम होता है, लेकिन इस वाले डेट को कब चेंज करते हैं, यहाँ पर दिया हुआ है when you have created a company in Tally dot E R P nine on one ten twenty twenty, in this case financial year beginning from one four twenty twenty and books beginning date from one ten twenty twenty. तो आपने देखा फ्रेंड्स, यहाँ पे दिया हुआ है टैली के अंदर जो कंपनी बनाई गई है वो बना गई है अक्टूबर मंथ से, तो इसीलिए उसका जो फाइनेंशियल ईयर होगा वो होगा वन फोर ट्वेंटी ट्वेंटी, लेकिन बुक्स बिगिनिंग का जो डेट होगा वन अक्टूबर ट्वेंटी ट्वेंटी। तो आपने देखा फ्रेंड्स बुक्स बिगिनिंग क्या होता है, इसके अंदर कौन सा डेट टाइप करना पड़ता है। तो आपको ये समझ में आ गया होगा फ्रेंड्स कंपनी बनाते समय इन सभी ऑप्शन में कौन कौन सी डिटेल फिल करनी पड़ती है। तो आज के लिए इतना ही। अगर आपको इस वीडियो के अंदर कोई भी ऐसा ऑप्शन जो समझ में नहीं आता है आप हमें कमेंट कर सकते हैं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ साथ बेल आइकन बटन पर क्लिक कर दें ताकि हमारी और भी नई वीडियो आते ही आपको उसकी जानकारी सबसे पहले मिल सके। आगे के नेक्स्ट वीडियो में सीखेंगे लेजर क्या होता है और टैली में लेजर कैसे क्रिएट करते हैं। आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें। थैंक्स।